नमस्ते दोस्तों, मेरा शॉर्ट ब्लॉग में आप लोगों का स्वागत है। तो आज basanti polao और mutton curry बनाने जा रहे हैं। तो देखिए, mutton curry बनाने के लिए, सॉरी, पुलाव बनाने के लिए ये सब सामग्री की हैं। चावल को अच्छी तरह पानी से धो लिए हैं और ये सबको मिला दिए हैं। मिला लेने के बाद में अच्छी तरह से इसे मिलाइएगा। मिलाने के बाद में कुछ समय के लिए रख दिए हैं और ये जो बादाम है, इसको अच्छी तरह से भूज लिए हैं घी में। और वो जो सब मसाला मिलाए थे चावल में, उसी को बादाम में डालकर भूज दे रहे हैं और इधर पुलाव में देने के लिए पानी बैठा दिए और देखिए पानी दे भी दिए। पानी को माप कर देना पड़ता है, चावल से डबल पानी होना चाहिए। और देखिए तकरीबन पुलाव बनकर तैयार हो गया है। और देखिए ये मेरा पुलाव कितना खिला खिला बना है और इसमें चीनी थोड़ा डाल दीजिएगा। अब आप जैसा खाना चाहते हैं, जितना मीठा खाना चाहते हैं उस अनुसार से चीनी डाल दीजिएगा। अब आया मटन, तो मटन को तेल, हल्दी और नमक से मटन को मैग्नेट कर लिए हैं और मटन में देने के लिए मसाला में ये सब सामान है। और ये आलू डालेंगे, आलू को भूज ले रहे हैं अच्छी तरह से तेल में, ज़्यादा तेल नहीं दिए हैं। और मटन को भी देखिए इस तरह भूज रहे हैं, नमक दे दिए थोड़ा। मटन को अच्छी तरह से भूज के इसमें एक सीटी डालना है, क्योंकि भूजते समय ही तो मटन तकरीबन 80 परसेंट सीज गया था, सिर्फ एक सीटी देना है। इस तरह बनाइएगा ना, इतना अच्छा लगेगा जो क्या ही बताएँ आप लोगों को। बहुत अच्छा बनता है, बहुत स्वादिष्ट बनता है। और आप लोग भी घर में इसी तरह बनाइएगा और बताइएगा जो कैसा लगा कमेंट।